नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Market Vidyalay में स्वागत है। आज हम बात करेंगे Reliance Power के बारे में, जिसे आप आर पावर के नाम से जानते हैं। दोस्तों, यह एक penny stocks है। penny stocks में रिस्क भरपूर रहता है। तो मैं आज आप लोगों को साथ ये कंपनी के बारे में डिस्कस करूंगा, फिर आप ही बताइए कि ये कंपनी खरीदना है कि नहीं खरीदना है। तो चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते हैं, हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Reliance Power ये एडीएजी ग्रुप की कंपनी है, अनिल अंबानी ग्रुप की कंपनी है और अनिल अंबानी ग्रुप की सारी कंपनियों में भर भर के कर्ज है, ये बात आपको तो पता है। कुछ कंपनियां बंद होने की कगार पे, जैसे कि रिलायंस कम्युनिकेशन, रिलायंस नवल, ये कंपनी ऑलमोस्ट बंद होने की कगार पे हैं। और एक चीज़ Reliance Power के बारे में ये कहना चाहूँगा कि जितने भी एडीजी ग्रुप है, उन ग्रुप की कंपनियों में से Reliance Power थोड़ा बेहतर परफॉर्म कर रही है। ये मैं इस कंपनी के बारे में अभी फ़िलहाल बताना चाहूँगा। इस कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो मौजूदा समय में लगभग साढ़े छः हज़ार करोड़ के ऊपर का इसका मार्केट कैप है। दोस्तों, मैं इस कंपनी की चार पॉइंट पे बातें करूंगा, ठीक है, एक एक करके हम इसको Cover करते हैं। सबसे पहला चीज़ जो इस कंपनी के लिए है, इस कंपनी के ऊपर अभी भी इक्कीस हज़ार करोड़ के ऊपर का डेप्ट है। और इस कंपनी के लिए एक चीज़ ये कहना चाहूँगा कि पिछले दो तीन साल से लगातार ये कंपनी अपना डेप्ट को कम कर रही है। जैसे कि दो साल पहले की बात करें तो दो साल पहले इस कंपनी के ऊपर पच्चीस हज़ार करोड़ के ऊपर का डेप्ट था, लेकिन धीरे-धीरे अपना डेप्ट कर को कम करके लगभग ये कंपनी ने इक्कीस हज़ार करोड़ का अपना डेप्ट कर लिया है। लेकिन इस कंपनी पे अभी भी डेप्ट बचा हुआ है। दूसरा इस कंपनी के बारे में है कि इनकंसिस्टेंसी परफॉर्मेंस, जैसे कि एक कंपनी एक क्वार्टर प्रॉफिट करती है तो फिर अगला तीन चार क्वार्टर इस कंपनी को लॉसेस होता है, मतलब कंटिन्यू कंपनी प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पा रही है। अगर पिछले दो साल की बात करें तो दो साल में इस कंपनी ने को सिर्फ पिछले क्वार्टर में ही, ही प्रॉफिट हुआ था, उसके बाद आठों क्वार्टर में इस कंपनी को लॉस हुआ। जैसे कि इस क्वार्टर में दो सौ छियानवे करोड़ का लॉस हुआ, पिछले क्वार्टर में ढाई सौ करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, तो उसका पहले ढाई सौ करोड़, फिर उससे पहले तीन सौ करोड़, तो इस कंपनी को लॉस हुआ था। पिछले आठ क्वार्टर में सिर्फ पिछले क्वार्टर में इस कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया था, अदरवाइज ये कंपनी हर क्वार्टर में इस कंपनी को लॉस हो रहे हैं। ये था, यानी कि कंपनी इनकंसिस्टेंसी है। पहला पॉइंट मैंने डेप्ट बताया, दूसरा ये कंपनी में हमें इनकंसिस्टेंसी देखने को मिल रहा है। अब तीसरा थोड़े ना इसके हम ना जो मेन चीज़ है इसके मैनेजमेंट के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों, इस कंपनी का मैनेजमेंट ना आ, मुझे उतना उतना पॉइंट मतलब जम नहीं रहा है, मतलब सबका अपना अपना एनालाइज है, मैं अपना एनालाइज बता रहा हूँ। इस कंपनी का मैनेजमेंट मुझे थोड़ा सा ना वीक लगता है एज़ कंपेयर टू अदर मैनेजमेंट, क्योंकि ना देखो ये कंपनी पावर से रिलेटेड बिजनेस करती है, जो अदानी ग्रीन कर रही है, एनटीपीसी कर रही है, कंपनी भी वही बिजनेस कर रही है, लेकिन उनका मैनेजमेंट ने एक फोकस तैयार किया हुआ है, एक रोड मैप तैयार किया हुआ है। हाँ, हमें इस छः महीने में इतना करोड़ सेल्स करना है, हमें नए क्लाइंट लाना है और हमें उसे इम्प्लीमेंट करना है। लेकिन इस मैनेजमेंट में मुझे ऐसा उतना देखने को नहीं मिल रहा है, तो इसलिए मैं इस मैनेजमेंट को मैं थोड़ा सा डाउनग्रेड करता हूँ। नंबर तीन, नंबर फोर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रिटेल निवेशक। किसी भी डूबी हुई कंपनी में अगर आप प्रमोटर होल्डिंग देखेंगे तो सबसे ज़्यादा वहाँ पे आपको रिटेल निवेशक ही नज़र आएंगे। जो कंपनी एक रुपये दो रुपये में ट्रेड कर रही है, जो कंपनी एनसीएलटी में गई है, वहाँ तो नब्बे से पंचानबे प्रतिशत तो वहाँ पे आपको प्रमोटर होल्डिंग में आप जैसे हम जैसे छोटे निवेशक ही नज़र आएंगे। और इस कंपनी में भी साठ परसेंट के ऊपर रिटेल निवेशक ही भरे पड़े हुए हैं। रिटेल निवेशक का जो मेन उद्देश्य रहता है वो रहता है लालच। वो नहीं दे, वो ये नहीं देखते कि कंपनी कैसा परफॉर्म कर रहा है, कंपनी में आगे क्या हो सकता है, कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर रही है, कंपनी प्रॉफिट जनरेट नहीं कर रही है, वो इस बारे में ज़्यादा नहीं सोचते हैं। तो इस कंपनी में भी वही सिनारियो हमें देखने को मिल रहा है। एक समय में कंपनी में आई थिंक, uh, कोविड के टाइम में दो तीन रुपये पे भी ये कंपनी ट्रेड कर रही थी, लोगों के पोर्टफोलियो उस समय से भी भरा हुआ है। मैंने एक दो लोग का पोर्टफोलियो चेक किया था, रिव्यू करते हुए मैंने देखा था कि उनके पोर्टफोलियो में, uh, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार क्वान्टिटी ना इसके, इसके अभी भी हैं, तो उन लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। लेकिन आ, मतलब जो रिटेल निवेशक है उनका जो मेन थिंग क्या रहता है, यार ये तो दस रुपये पंद्रह रुपये मिल रहा है, यहाँ चलो हम लोग एक हज़ार क्वांटिटी ले लेते हैं, कल के दिन बढ़ेगा तो हमें अच्छा होगा, मतलब मल्टीबैगर में रिटर्न मिलेगा, उनका थिंकिंग ऐसा रहता है। और मुझे कुछ लोग ये, ये कमेंट्स किए, सर क्या अभी हमें यहाँ पे नया निवेश करना चाहिए? तो मैं यहाँ पे नया निवेश करने वाले के लिए बिल्कुल भी आ, उनको प्रीफर नहीं करूँगा कि आप इस कंपनी पे नया निवेश कीजिए, क्योंकि उसका दो तीन कारण है। जैसे मैं उसी पॉइंट में सारा कारण है, मैं अगर इनको नया निवेश आपको करने का मन भी है तो मैं यहाँ पे आप लोगों को सिंपल एक सजेशन देता हूँ कि एक कंपनी के एक दो क्वार्टर नतीजे देखिए। अगर कंपनी दो क्वार्टर में कंटिन्यूसली प्रॉफिट जनरेट करती है तो आप इस कंपनी में जा सकते हैं, अदरवाइज ये कंपनी आपको ना ट्रैप कर देगा। अगर पिछले एक साल का आप चार्ट पैटर्न देखोगे तो ऊपर के लेवल में बीस रुपये का लेवल देखते हैं, नीचे में वही चौदह तेरह रुपये में आता है, तो इसी एक रेंज बाउंड में चल रहा है। और ये स्टॉक, अम, मैं लिटरली आप लोग बता रहा हूँ कि हो सकता है यहाँ पे आपका पैसा को आधा भी कर ले, जो अभी अट्ठारह रुपये में चल रहा है, आने वाले दिन में आपको वहाँ पे नौ रुपये भी हो जाए। ये सिनारियो भी हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ये सारी बातें को आपको थोड़ा सा ध्यान में रख के चलना होगा, क्योंकि यह एक penny stock है और penny stock में रिस्क ना भर भर के रहता है। तो अगर आप reliance power खरीदने का सोच रहे हैं तो एटलीस्ट एक से दो क्वार्टर आपको इंतजार करना है, कंपनी प्रॉफिट आएगा, सेल बढ़ेगा ही तो आप यहाँ पे एंट्री कीजिए, अदरवाइज आप इसे अपने वॉच लिस्ट में शामिल कीजिए और खुद का एनालाइज कीजिए और मुझे भी बताइए कि कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। मुझे कमेंट्स भी करके बताइए कि कंपनी कैसे परफॉर्मेंस कर रही है और आगे इस कंपनी में क्या हो सकता है।